आज दस अगस्त दो हज़ार बाईस बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे घड़ी घड़ी देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करो। घड़ी घड़ी देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करो। कैसे करो? अपनी काउंसलिंग करो। मैं आत्मा हूँ, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हूँ। अब अब मुझे इस दुनिया में पुनर्जन्म नहीं लेना, अब मुझे घर जाना है, अब मुझे घर जाना है। यह है सोल कॉन्शियस बनने की प्रैक्टिस। प्रश्न है, सबसे मुख्य त्योहार कौन सा है और क्यों? उत्तर है, सबसे मुख्य त्योहार है रक्षा बंधन। क्यों? क्योंकि बाप जब पवित्रता की राखी बांधते हैं तो भारत स्वर्ग बन जाता है। राखी बांधना मीन्स प्रतिज्ञा कराना। तो रक्षाबंधन पर तुम बच्चे सबको समझा सकते हो कि यह त्योहार मनाना कब से शुरू हुआ और क्यों? क्योंकि सतयुग में इस बंधन की दरकार ही नहीं, लेकिन वो कह देते हैं ये रक्षाबंधन तो परंपरा से चलता आया है। परंपरा चलना में जब से दुनिया शुरू हुई है तब से चला आ रहा है। गीत है जय जय अम्बे माँ, ओम शांति। ये भी भक्ति मार्ग का गीत है और भक्ति मार्ग में अनेक प्रकार का गायन होता है। अब गायन निराकार, आकार और साकार तीनों का होता है। तो अब बाप बच्चों को समझाते हैं, बच्चे तो समझ ही गए कि हम आत्मा हैं। पहला ही लेसन कि हम आत्मा हैं और हमको समझाने वाला है परम पिता परमात्मा। अब सर्व मनुष्य मात्र को सदगति देने वाला एक ही है, सर्व का सदगदाता एक। फिर उनके साथ जो सर्विस करने वाले हैं उन्हों की भी महिमा गाते हैं। और बाप तो कहते हैं माम एकम याद करो। आत्मा समझती है। अभी परम पिता परमात्मा हमको सम्मुख नॉलेज देते हैं और उस बाप की ही अव्यभिचारी याद रहनी चाहिए। जो नॉलेज दे रहा है सिर्फ उसी की याद रहनी चाहिए, वो भी अव्यभिचारी, उसमें कोई मिलावट ना हो, किसी और कोई ना आए, यानी और कोई नाम रूप की याद नहीं आनी चाहिए। कोई अपना इष्ट हो आपका, कोई गुरु किया हो, कोई भी याद नहीं आना चाहिए, क्योंकि आत्मा तो सभी हैं। बाकी शरीर मिलने से शरीर के नाम बदलते जाते हैं। आत्मा पर कोई नाम नहीं है, आत्मा तो हमेशा आत्मा ही रहेगी, शरीर पर ही नाम पड़ता है। तो बाप कहते हैं मैं भी आत्मा हूँ। फर्क क्या है? परंतु परम आत्मा यानी परमात्मा हूँ, मेरा भी नाम तो है ना, तो मैं हूँ आत्मा। मैं शरीर कभी धारण करता नहीं हूँ, इसलिए मेरा नाम रखा गया है शिव। शिव मना पॉइंट ऑफ लाइट, शिव मना कल्याणकारी। और सभी के शरीर के नाम पड़ते हैं। अब मेरा तो शरीर है ही नहीं, फिर भी नाम तो चाहिए ना, नहीं तो मैं भी आत्मा, तो फिर परमात्मा कौन? तो मैं हूँ परम आत्मा, सुप्रीम सोल, मेरा नाम है शिव। अब जो भी पूजा करते हैं लिंग की करते हैं, और लिंग पत्थर को ही परमात्मा कहते रहते हैं। फिर जैसी भाषा वैसा नाम, किसी ने उसको भगवान कह दिया, किसी ने अल्लाह कह दिया, किसी ने खुदा कह दिया, परंतु चीज एक ही है। क्या चीज है? जैसे तुम्हारी आत्मा है वैसे मेरी है। तुम भी बिंदी, मैं भी बिंदी, बस मुझ बिंदी का नाम है शिव। अब पहचान के लिए नाम तो चाहिए ना।
अब इस समय ब्रह्मा सरस्वती जो बड़े ते बड़े हैं उनको भी सदगति मिल रही है। समय की इंपॉर्टेंस बता रहे बाबा, संगम युग की इंपॉर्टेंस क्या है? कि क्या इंपॉर्टेंस है? इस समय ब्रह्मा सरस्वती जो बड़े ते बड़े हैं उनको भी सदगति मिल रही है। सदगति तो सभी आत्माओं को मिलनी है, यानी सभी आत्माएं परम धाम में रहती है, फिर भी परमात्मा को तो अलग रखेंगे ना, क्योंकि सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। सारी रुद्र माला का बीज रूप बाप है ना, सभी उनको याद करते हैं। कैसे याद करते हैं भक्ति मार्ग में? ओह गॉड फादर। अब सभी जगह फादर को याद करते हैं, मदर को नहीं। और यहाँ भारत में ही आकर पतितों को पावन बनाते हैं। अब मदर भी एडॉप्टेड है, उनको भी गोद लिया है। सरस्वती को भी परम पिता परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट किया और फिर इनमें ब्रह्मा के तन में प्रवेश किया। तो ये एडॉप्शन और ही प्रकार की है, यानी थ्रू तो कोई चाहिए ना। कहते हैं इन द्वारा मैं नॉलेज सुनाता हूँ और इन्हीं द्वारा बच्चे एडॉप्ट करता हूँ। दो कार्य करते हैं परमात्मा, अडॉप्ट करते हैं फिर नॉलेज सुनाते हैं। तो ये माता भी सिद्ध होती है, ब्रह्मा माता भी सिद्ध होती है, क्योंकि प्रवृत्ति मार्ग है ना। परंतु है तो मेल, इसलिए मुख्य सरस्वती को माता के पद पर रखा जाता है। ये बड़े गुया राज समझने के हैं। अब प्रजा पिता, मनुष्य सृष्टि का पिता है ना, यानी मनुष्यों को रचने वाला, प्रजा को रचने वाला, तो इन द्वारा वो रचते हैं। ब्रह्मा द्वारा शिव बाबा रचते हैं। ऐसे नहीं कि सरस्वती द्वारा कोई अडॉप्ट करते हैं, नहीं। ये तो बड़ी समझ की बात है। पर पहले पहले बाप का परिचय देना होता है।
गाते भी हैं पतित पावन आओ। ये किसने कहा? आत्मा ने कहा। क्यों? क्योंकि आत्मा और शरीर इस समय दोनों ही पतित है। पर पहले तो अपने को आत्मा समझना है। सारी गेम स्टार्ट कहाँ से होती है? पहले तो अपने को आत्मा समझना है, क्योंकि आत्मा ही कहती है मैं शरीर लेता हूँ और छोड़ता हूँ। एक एक बात निश्चय में बिठानी होती है। अपने से देखते रहो, बातें करते रहो, जब तक कि एक एक बात का निश्चय नहीं होता है। क्यों? क्योंकि नई बात है ना। और जो सुनाते हैं वो है मनुष्य। जितने भी जो भी शास्त्र हैं वो मनुष्य सुनाते हैं, भगवान तो नहीं सुनाते। जब कोई आते हैं तो पहले पहले ये समझाओ कि आत्मा और शरीर दो चीजें हैं। आत्मा अविनाशी है और शरीर विनाशी। तो पहले अपने को आत्मा समझो, पहले अपने को आत्मा समझो। मैं मजिस्ट्रेट हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, ये किसने कहा? आत्मा ने। इन ऑर्गन्स से कहती है, मतलब आत्मा जानती है मेरे शरीर का नाम भी है और पद भी है मजिस्ट्रेट का, डॉक्टर का। ये शरीर छोड़ने से मजिस्ट्रेट पद और शरीर का नाम रूप सब बदल जाएगा। जब तक ये शरीर है तभी तक नाम और पोस्ट पोजीशन है, पद भी दूसरा हो जाएगा। तो पहले पहले आत्म अभिमानी बनना है। अब दुनिया वालों को, मनुष्यों को तो आत्मा का ज्ञान भी नहीं है। तो पहले आत्मा का ज्ञान देकर फिर समझाओ आत्मा का बाप तो परमात्मा है। अब आत्मा दुखी होती है तभी तो पुकारती है ओह गॉड फादर, और वही है पतित पावन। आत्माएं सभी पतित हो गई हैं।
तभी तो पुकारती हैं। तो ज़रूर परम पिता परमात्मा को आना ही पड़े। फादर है तो आएगा ही। पतित दुनिया और पतित शरीर में बाप खुद कहते हैं मुझ दूर देश के रहने वाले को बुलाते हैं। क्यों? क्योंकि तुम पतित हो और मैं एवर पावन हूँ। तो भारत <clears throat> पावन था, अभी पतित है। पतित पावन बाप आकर आत्माओं से बात करते हैं। कैसे करते हैं? ब्रह्मा तन में आकर समझाते हैं। इसीलिए इनका नाम है प्रजापिता, मनुष्य सृष्टि का पिता। अब ब्रह्मा द्वारा प्रजा रचते हैं। कौन सी? जरूर नई प्रजा रचेंगे, नई प्रजा रचेंगे। अब आत्मा जो अपवित्र है उन्हीं को पवित्र बनाते हैं। आत्मा पुकारती है हमको दुख से छुड़ाओ, यानी दुख से लिबरेट करो। सबको लिबरेट करते हैं क्योंकि माया ने सभी को दुखी किया है। सीताओं ने पुकारा है ना, एक तो सीता नहीं, सब रावण की जेल में विकारी यानी भ्रष्टाचारी बन गए हैं, क्योंकि है ही रावण राज्य। राम तो है ही निराकार। अब राम राम कहते हैं ना, जपते एक को ही है। गॉड फादर शिव निराकार, तो उनको ऑर्गन्स चाहिए ना। शिव बाबा कौन है? निराकार। अब उसको शरीर तो चाहिए ना। तो शिव बाबा इन द्वारा बैठ समझाते हैं और तुम आत्मा भी पतित हो। क्या बाबा ने आके समझाया कि बच्चे तुम आत्मा भी पतित हो तो अभी शरीर भी पतित है, यानी अभी तुम श्याम हो फिर सुंदर बनते हो। अब बाबा ज्ञान का सागर, ज्ञान की वर्षा करते हैं, जिससे तुम गोरे बन जाते हो, प्योर बन जाते हो। अब भारतवासी गोरे थे, फिर काम चिता पर चढ़ सांवरे वैश्य और शूद्रवंशी बन पड़े हैं। यानी चढ़ती कला बाप करते हैं। फिर रावण आता है तो सभी की उतरती कला हो जाती है। तो भारत में पहले देवताओं का राज्य था, अभी देवताओं का राज्य नहीं है। तो परमात्मा इस शरीर द्वारा तुम बच्चों को समझाते हैं। जो अब जो वर्षा लेने वाले हैं उनको खुशी का पारा चढ़ता रहेगा। मुरली सुनेंगे, अंदर एक एक बात अंदर जाएगी, उनको वर्षा मिलना है। श्री मत पर तो जरूर चलना होगा। मुरली सुनते क्यों? चलने के लिए। आप पावन बनाने आए हो, मैं भी जरूर पावन बनूंगा। क्या कहना बाबा को? बाबा आप पावन बनाने आए हो, मैं भी जरूर पावन बनूंगा, तभी पावन दुनिया का मालिक बनूंगा। तो ये प्रतिज्ञा करनी होती है। क्या प्रतिज्ञा करनी है? कि बाबा आप आए हो पावन बनाने, पावन दुनिया का मालिक बनाने, तो मैं भी बनूंगा। बाबा ने कहा यही है राखी बंधन। क्या राखी का बंधन? कि बच्चे प्रतिज्ञा करते हैं वो भी बाप से। अब ये कोई लौकिक देहधारी बाप नहीं है, ये तो है निराकार। इनमें प्रवेश किया है और कहते हैं तुम भी देही अभिमानी बनो, बस सोल कॉन्शियस बनो। यानी अपने को आत्मा समझ मुझ परम पिता परमात्मा को याद करो। अब भारत में ही प्योरिटी थी तो कितनी पीस प्रॉस्पेरिटी थी, कितनी शांति थी और समृद्धि थी, और कोई धर्म वाला ही नहीं था। तुम कहेंगे बाबा हमको ऐसा समझाते हैं, तुम भी समझो। तो बाप को याद करने से ही विक्रम विनाश होंगे। ये सबको बता दो, ये सेवा हमारी है कि बाप को याद करने से ही विक्रम विनाश होंगे, क्योंकि पावन बनाने वाला एक ही बाप है। और बाप समझाते हैं तुम आत्मा हो।
तुम्हारा स्वधर्म शांति है, तुम शांति धाम के रहने वाले हो। ये सब आपने समझा दिया। अब तुम कर्म योगी हो। साइलेंस में तुम कितना समय रहेंगे? अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। खाली बिंदु बना के बैठ जाओ, उसको बिल्कुल साइलेंस से बैठ जाओ। बिंदु कौन है पता ही कुछ नहीं है, है ना। शांति में बैठ जाओ, गहन शांति में बैठ जाओ, उसका क्या फ़ायदा बाबा कहते हैं, है ना, उसका क्या फ़ायदा। तो क्या करो, अपने को साइलेंस में जाओ, आत्मा समझ और बाप को याद करो, तो विक्रम विनाश होंगे। अब कलयुग में है ही सब पतित, और तुम जानते हो हम संगम पर पावन बन रहे हैं। इसमें हमारा एक ही काम है, पावन बनना और पतित दुनिया का विनाश होना है। ये महाभारत लड़ाई है, जो थर्ड वर्ल्ड वार हो रही है, यही है महाभारत लड़ाई। फिर नेचुरल कैलेमिटीज होती है, बाढ़ भूचाल, वो भी सब होगा। इस इन द्वारा, वर्ल्ड वार द्वारा और क्लाइमेट नेचुरल कैलेमिटीज द्वारा, इन द्वारा पुरानी दुनिया खलास होनी है और नई दुनिया में है ही देवताओं का राज्य। तो अभी हम परम पिता परमात्मा के फरमान पर चलते हैं। उनके जो ऑर्डर कर दिया, ऑर्डर is order, उनकी श्रीमत मिलती है। तो ये नॉलेज बड़ी समझने की है। बोलो, समझाओ दूसरों को, सेवा करो। ऐसे नहीं कि एक कान से सुन दूसरे कान से निकाल देना है। यहाँ तो पढ़ना है, और पढ़ने के लिए सात दिन की भट्टी भी मशहूर है। तो सात रोज बैठ कर समझो। अब बाप को और अपने जन्मों को जानो कि हम कैसे पतित बने हैं, फिर कैसे पावन बनना है। और अगर नहीं समझेंगे तो बाद में पछताना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सिर पर पापों का बोझा बहुत है। तो एक ही बाप मोस्ट बिलवड है जो हमें पावन दुनिया का मालिक बनाते हैं। बाकी मोस्ट बिलवड बाप तो एक ही है, बाकी बाप बाकी तो सभी एक दूसरे को पतित ही बनाते हैं। अब सतयुग में पवित्र गृहस्थ था, अब अपवित्र बने हैं, क्योंकि ये है ही रावण राज्य। तो अब स्वर्ग में चलना है तो पावन बनना है। तो अब स्वर्ग में चलना है तो पावन बनना है, तब ही बेहद के बाप से वर्षा मिलेगा। पावन बनना कंडीशन है, तभी वसीयत मिलेगी। ये तो याद करो हम शांति धाम के वासी हैं, फिर सुख धाम में गए, अभी तो है दुख धाम, फिर जाना है शांति धाम। इसीलिए देही अभिमानी बनना है। बाप कहते हैं घर में रहते एक तो पवित्र बनो, दूसरा मुझे याद करो। पवित्र बनो, योगी बनो, तो पाप नाश हो जाएंगे। और फिर याद ही नहीं करेंगे, पवित्र नहीं रहेंगे तो विकर्म कैसे विनाश होंगे, रावण राज्य से कैसे छूटेंगे। तो यहाँ सब शोक वाटिका में है, सब दुखी अशांत है। भारत आधा कल्प शोक वाटिका में और आधा कल्प अशोक वाटिका में रहता है। अशोक वाटिका में खुशी की दुनिया, सुख की दुनिया में। तो आप भी पतित दुनिया में हो ना। बाबा हमको बोल रहे हैं तुम भी तो कलयुग में पतित दुनिया में हो ना। तुम अथॉरिटी से समझाने वाले हो तो भी रिस्पेक्ट से बोलना है। चाहे एक बार अथॉरिटी है ज्ञान की, फिर भी बोलना कैसे है, बड़ी रिस्पेक्ट से। कि तुम भल कहते हो कि हम गॉड फादर की संतान हैं, परंतु फादर का ज्ञान कहाँ है?
अब लौकिक बाप को तो जानते हो, परंतु पारलौकिक बाप जो इतना बेहद का सुख देते हैं, स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, उनको तुम जानते ही नहीं हो। तो भारत को जिसने स्वर्ग बनाया था उनको ही तुम भूल गए हो, इसलिए ही तुम्हारी ये हालत हुई है। समझा दो सबको, सभी क्या हालत होगी? सभी भ्रष्टाचारी हैं। क्यों? क्योंकि सभी विष से पैदा होते हैं, विकारों से पैदा होते हैं। अब ये तो कोई भी समझ जाएगा। अब इसमें इंसल्ट की तो कोई बात ही नहीं। किसी को पतित है उनको बोलो विकारों से पैदा होते ही है, सिंपल सी बात है। अब इसमें तो कोई इंसल्ट की बात ही नहीं, ये तो समझानी दी जाती है, यानी रक्षाबंधन का ही महत्व है। क्या है रक्षाबंधन? बाप कहते हैं विकारों पर जीत पाकर मुझे याद करो और शांति धाम को याद करो तो तुम वहां चले जाएंगे। बुद्धि में ये याद रहना चाहिए, हम सुख धाम में जाते हैं वाया शांति धाम। पर पहले देही अभिमानी जरूर बनना पड़े, यानी मैं आत्मा हूँ, एक शरीर छोड़ दूसरा लेता हूँ। तो बाबा ने ये भी समझाया है कि मनुष्य कुत्ता बिल्ला नहीं बनता है। कुत्ता बिल्ली कभी भी मनुष्य नहीं बनता। मनुष्य तो भक्ति मार्ग में कितने धक्के खाते रहते हैं। तो अभी तुम बच्चे भाषण में समझाते रहो। क्या समझाओ भाषण में? ओपनली भाषण करो। क्या समझाओ कि तुम पतित हो ना। क्या प्रूफ है पतित हो? तभी तो पतित पावन बाप को याद करते हो। तुम सीताएं हो ना, सब सीताएं शोक वाटिका में हैं, दुखी हैं, शांत हैं, और दिन प्रतिदिन शोक बढ़ता ही जाता है। अब जिन्होंने राज्य लिया है वो भी समझते हैं बहुत दुख है। प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, है ना, मिनिस्टर्स हैं, वो भी तो समझते हैं ना कि अभी दुख बहुत है।
कितना माथा मारते रहते हैं। एक को शांत कराते तो दूसरा खड़ा हो जाता है, यानी लड़ाई लगती ही रहती है। शांति कराते हैं, शांति के बदले और ही अशांति होती जाती है। ट्रीटी बनाई सबने कि चलो जी लड़ाई नहीं करेंगे और बॉम्ब बनाएंगे, बल्कि उल्टा और अशांति होती जाती है। तो बाप आकर इस दुख अशांति को मिटाए सुख धाम बना देते हैं, क्योंकि पुरानी दुनिया में है ही दुख और नई दुनिया में है सुख। तो ये राखी बंधन का बड़ा त्योहार है, इसमें समझाना है ये रिवाज किसने डाला, किसने डाला रिवाज? पतित पावन परम पिता परमात्मा, उसने आकर पवित्रता की प्रतिज्ञा कराई। अब प्रतिज्ञा को कैसे समझाया जाए? वो सूत्र बांध दिया, धागा बांध दिया। अब पांच हजार वर्ष पहले प्रतिज्ञा की थी, अब फिर परम पिता परमात्मा से बुद्धि योग लगाओ तो तुम पावन बन जाएंगे। पूछो दुनिया वालों से कि राखी कब से बांधते आ, आते हो? क्या कहते हैं? ये तो अनादि कायदा, ये तो शुरू से चल रहा कायदा। अरे पावन दुनिया में थोड़ा ही राखी बांधेंगे, यहाँ तो कोई पावन है ही नहीं। तो अब बाप फरमान करते हैं पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया में चलेंगे। कंडीशन ये पवित्र दुनिया जाने की क्या कि पवित्र बनो, तो प्योरिटी है फर्स्ट, क्योंकि पवित्र प्रवृत्ति मार्ग था, अभी नहीं है। स्वर्ग में दुख का नाम ही नहीं होता और नरक में फिर सुख का नाम नहीं होता। वहाँ दुख का नाम नहीं है, नरक में कलयुग में सुख का नाम नहीं होता। भ्रष्टाचारियों को अल्पकाल का सुख मिलता है, विकारों में जाएंगे थोड़ी देर सुख तो मिलेगा। और श्रेष्ठाचार्यों को, जिनका आचरण श्रेष्ठ हो गया है, उनको आधा कल्प यानी पच्चीस सौ वर्ष सुख मिलता है। तो ये तो जानते हो राखी उत्सव पास होगा, क्या कहेंगे? हूबहू कल पहले भी हुआ था। अब ड्रामा को पूरा न समझने के कारण मूंझ भी पड़ते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये ड्रामा एग्जैक्टली वैसे ही चलता है। पहले पहले ये समझाने से पहले पहले परिचय देना है बाप का, कि बाप ही आकर लिबरेट करते हैं। अब राखी बंधन कब से शुरू हुआ, इनका भी बड़ा महत्व है, लिख देना चाहिए राखी का क्या महत्व है, आकर समझो। फिर कोई को भी समझाओ, कहीं भी भाषण के लिए जगह दे। कांग्रेस वाले दुकानों पर खड़े होकर भाषण करते हैं तो ढेर आ ही जाते हैं। तो सर्विस के लिए पुरुषार्थ करना चाहिए। सेवा की चिंता न मिलो, आप खड़े हो जब बोलो सही, बहुत लोग आ जाएंगे, पर एफर्ट्स तो करो। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो अभी सुनेंगे धारणा के लिए मुख्य सार। क्या धारणा करनी है आज की मुख्य? पहली, अथॉरिटी के साथ साथ बहुत रिस्पेक्ट से बात करनी है। सबको पतित से पावन बनाने की युक्ति बतानी है। ये आपका ड्यूटी बनती है, सबको बताओ कि कैसे पावन बनेंगे। दूसरा, एक अव्यभिचारी यानी कोई मिलावट ना हो, ऐसी याद में रहना है। यानी किसी भी देहधारी के नाम रूप को याद नहीं करना है। घर में किसी गुरु की फोटो लगा रखी, किसी की बना रखी हो, उसको याद नहीं करना है। पावन बनने की ही प्रतिज्ञा बाप से करनी है। एक ही काम है सिर्फ, पावन बनने की ही प्रतिज्ञा बाप से करनी है। उसके लिए वरदान है हद की इच्छाओं का त्याग करो।
अच्छा बनने की विधि द्वारा सर्व प्राप्ति संपन्न भव। क्या होना आज हम सर्व प्राप्तियों से संपन्न कैसे बनेंगे? जब इच्छा नहीं रखेंगे, सिर्फ अच्छा बन जाओ। अच्छा बनोगे तो सारी शुभ इच्छाएं हैं ऑटोमेटिकली पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो कौन आज हम सर्व प्राप्तियों से संपन्न। कैसे? हमने सिर्फ विधि क्या मिली है, अच्छा बनना है हमने। तो अच्छा बनने के लिए हद की इच्छाओं का त्याग करना पड़ेगा। कैसे? सेवन वैल्यूज में जाओ, हद की इच्छाओं का त्याग कर दिया, अब सात गुणों से अच्छा बनो। अच्छा बनेंगे तो क्या होगा? सर्व प्राप्ति से संपन्न भरपूर बन जाएंगे। बाबा ने कहा जो हद की इच्छाएं रखते हैं उनकी इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती। तो क्या करें? अच्छा बनने वालों की सभी शुभ इच्छाएं ऑटोमेटिकली पूरी हो जाती हैं, क्योंकि दाता के बच्चों को, सुनो ध्यान से, दाता के बच्चों को कुछ भी मांगने की आवश्यकता नहीं है। बाबा से भी कुछ मांगना नहीं है। मांगने से कुछ भी मिलता नहीं है। मांगना ही अर्थात इच्छा। तो बेहद की सेवा का संकल्प बिना हद की इच्छा के होगा तो अवश्य पूरा होगा, क्योंकि सेवा से मेवा मिलेगा ना, पर सेवा में भी कोई एक्सपेक्टेशन ना हो किसी से। इसलिए हद की इच्छा के बजाय अच्छा बनने की विधि अपना लो तो सर्व प्राप्तियों से संपन्न हो ही जाएंगे। बस मुझे अच्छा बनने का प्रैक्टिस करनी है, सातों गुणों में अच्छा बनना है, सर्वशक्तिवान बनना है, बस सारी शुभ इच्छाएं ऑटोमेटिकली पूरी हो जाएगी। तो करना क्या कुल मिला करके बाबा ने स्लोगन ने बताया, याद और निस्वार्थ सेवा द्वारा माया जीत बनना ही विजयी बनना है। विजयी किसमें बनना है? माया को जीतने में। तभी टाइटल मिलेगा विजयी भव। माया को जीतना है, और माया जीत बनने के लिए याद और निस्वार्थ सेवा। क्यों याद करना है बाबा को और निस्वार्थ सेवा क्यों करनी है? कहते हैं खाली मन शैतान का घर है। अगर आप मन को बिजी नहीं रखोगे, मन बुद्धि को बिजी नहीं रखोगे तो वो शैतानी करेगा, उल्टे काम ही करेगा। इसलिए बाबा ने कहा स्व पुरुषार्थ करो और सर्व की सेवा करो, वो भी निस्वार्थ भाव से। इससे माया जीत बनेंगे और क्या कहलाएंगे? विजयी। ओम शांति।